Hey everyone, welcome back to your favourite channel Adda247 9th and 10th। मैं हूं शिप्रा तिवारी। बहुत बहुत स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों। कैसे आप सब लोग? उम्मीद कर रही हूँ बहुत ही शानदार और जबरदस्त होंगे। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हमारा टारगेट है female reproductive system को कंप्लीट करना, पर उससे पहले मैं आपको मेल reproductive system रिवाइज करवाऊंगी ताकि आप अच्छे से मेल को फिर से एक बार अच्छे से पढ़ लें एक अलग टाइप के डायग्राम से, ताकि आपका एक बार अच्छे से मेल रिवाइज हो जाए। उसके बाद will move to the female reproductive system. बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करेंगे। चलो बिल्कुल भी घबराना मत, है ना, सब समझ में आएगा। ओके, तो बहुत ऐसा लग गया है। I need one blank slide. रुको रुको रुको, हम्म, रुको, मैं एक पहले एक ब्लैंक ब्लैंक स्लाइड कॉपी कर लूं, फिर तुम लोगों को पढ़ाती हूँ। पे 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 पे। ओके फाइन बच्चों, चलो तो let's start with the revision of the male reproductive system. चलो देखो, आ जाओ। अगर आपसे पूछूं मैं कि मेल reproductive system कहाँ होता है राजा, तो क्या बोलोगे मेरे प्यारे बच्चों, है ना? बोल, ये मत बोल देना सर पे होता है ना, ये नहीं होता है, सर पे नहीं होता है। ओके, कहाँ पे होता है? एब्डोमिनल कैविटी में, ठीक है। तो चलो अपन लोग एक मेल reproductive system बनाते हैं। फिर मैंने आपको क्या बताया था कि आपके पास दो स्क्रोटल सैक होते हैं, होते हैं कि नहीं होते? बोलो बोलो। आपके पास दो स्क्रोटल सैक होते हैं, होते कि नहीं होते? उसके अंदर बेटा जी क्या होती है? दो टेस्टीज होती हैं इस तरीके से पड़ी हुई, ओवल शेप की स्ट्रक्चर होती है। बस अभी रिवीजन करो, जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा है उसका एक रिवीजन करने वाले हैं। तो ये क्या हो गया आपका स्क्रोटल सैक, ठीक है, और ये क्या हो गए आपके टेस्टीज। याद है कि सब भूल गए? फिर हमने क्या पढ़ा था कि टेस्टीज के अंदर होते हैं छोटे-छोटे से कंपार्टमेंट्स। इन कंपार्टमेंट्स के अंदर क्या होती हैं बच्चों? ट्यूब्स होती हैं। तो कंपार्टमेंट को हमने कहा था लोब्यूल, ठीक है, जो और उसके अंदर क्या क्या होती हैं? कम से कम एक से तीन ट्यूब होती है जिनको हम कहते हैं ट्यूब्यूल। उसके बाद मैंने आपको क्या पढ़ाया था राजा? मैंने आपको पढ़ाया था ये सारी ट्यूब्स बाहर निकलेंगी, निकलेंगी कि नहीं निकलेंगी बाहर? बोलो बोलो। ये सारी ट्यूब्स बाहर निकलेंगी और बाहर निकलने के बाद प्यारे बच्चों ये एक फोल्डेड स्ट्रक्चर में जाएंगी जिसका नाम होता है एपिडिडाइमस। याद है कि नहीं है? बोलो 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 जल्दी से, अभी सब हम लेबल करेंगे। तो ये सारी ट्यूब <clears throat> जो एपिडिडाइमस में खुल रही हैं, और आपके टेस्टिस का काम क्या होता है? स्पर्म को बनाना होता है कि नहीं होता? साथ में हार्मोन भी निकालता है। तो ये भैया स्पर्म बनवाता है प्लस हार्मोन बनवाता है। पहले एक रिवीजन ले रहे हैं हम मेल का, फिर will move to the female, ठीक है, ताकि आप मेल से अच्छे से समझ जाए फिर फीमेल के बारे में, ठीक है। तो ये अभी रिवीजन चल रहा है जो लास्ट क्लास में हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा था। टेस्टिस के अंदर कंपार्टमेंट है, इन कंपार्टमेंट को क्या कहा जाता है बच्चों? लोब्यूल। लोब्यूल के अंदर कितनी ट्यूब होती है? एक से तीन, जिन्हें कहते हैं ट्यूब्यूल, ठीक है। और ये क्या बनाती हैं ट्यूब्स? क्या बनाती? बोलो बोलो बोलो। स्पर्म बनवाती हैं, पढ़ाया था मैंने आपको। और इन कंपार्टमेंट के बाहर जो सेल्स होती हैं इनको क्या कहते हैं? लेडिग सेल्स, पढ़ाया था आपको। इन कंपार्टमेंट के अंदर, इन कंपार्टमेंट के बाहर बाहर जो सेल्स होती हैं इन्हें हम कहते हैं लेडिग सेल्स। और ये लेडिग सेल ही कौन सा हार्मोन निकालती हैं? ये निकालती हैं टेस्टो।
टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। और जितने भी मेल में कैरेक्टर है, चाहे स्पर्म को बनवाना, चाहे आवाज को भारी होना, everything is by the testosterone, clear है। अब ये ट्यूब जो है ये एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में, मतलब बहुत इसके पीछे बेताल की तरह पड़ा रहता है, इसे हम कहते हैं एपिडिडाइमस। भैया हर समय थोड़ी आप आ, देखो देखो देखो, ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि हर समय थोड़ी आप जो है तो वो निकालते रहते हैं स्पर्म, तो स्पर्म बनता हमेशा रहता है और उसको आप एपिडिडाइमस में स्टोर करते रहते हैं। ये जो ग्रीन ग्रीन कलर की जो ट्यूब बताई थी, इसको मैंने क्या बोला था बच्चों? वास इफ्रेंस, वास डिफरेंस नहीं, वास इफ्रेंस, याद आया? इसे हम कहते हैं वास इफ्रेंस। फिर बेटा यहाँ से एक बहुत लंबी ट्यूब निकलती है, थोड़ा और कलर दूसरे कलर से बनाऊंगी मैं, टी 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 दूसरे कलर से बनाना चाहती हूँ मैं इसको। यहाँ से बच्चों इसको मैं मिटा रही हूँ वास डिफरेंस एंड वास इफ्रेंस को, ठीक है। एपिडिडाइमस समझ में आया? येलो येलो वाला, ग्रीन वाला इस वास, ओह ये क्या हुआ, ठीक है, और येलो येलो वाला हुआ एपिडिडाइमस। अब मैं इसको मिटा रही हूँ, ठीक है, लेबलिंग, क्योंकि यहाँ से मुझे आपको वास डिफरेंस को शो करना है, मैं उधर लेबलिंग कर दूंगी एपिडिडाइमस की, ठीक है। अब यहाँ से बेटा हम लोगों के लिए कौन सा कलर लूं बोलो? व्हाइट ले लूं, पिंक ले लूं, क्या ले लूं? रेड ले लूं क्या? नहीं। पर्पल ले लूं क्या? नहीं, व्हाइट ही ले लेती हूँ, ठीक है। तो यहाँ से बेटा देखो एपिडिडाइमस कैसे पिछले हिस्से से एक ट्यूब बाहर निकली, निकली एक ट्यूब, इसको हम कहते हैं वास डिफरेंस। ये आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। देखो टेस्टिस गोल होता है, ओवल होता है, कंपार्टमेंट होते हैं, कंपार्टमेंट के अंदर ट्यूब होती है, ठीक है। <coughs> ट्यूब का काम होता है स्पर्म को बनाओ, ठीक है, और मजे करो। उसके बाद टेस्टिस के पीछे जो है बेताल की तरह कौन चिपका होता है? एपिडिडाइमस। एपिडिडाइमस में सारे स्पर्म को स्टोर करो, पर जो पाइप स्पर्म को पहुंचाएगी उसको वासा इफ्रेंसिया कहते हैं। तो टेस्टिस से एपिडिडाइमस तक स्पर्म पहुंचाने का काम किसने किया? वास इफ्रेंस ने। फिर यहां से ट्यूब निकली, ठीक है, इसको कहा वास डिफरेंस। वास डिफरेंस को हम स्पर्म डक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? इसे हम कहते हैं स्पर्म डक्ट। क्लियर है? बोलो इतनी बात, ठीक है। पर यहां पर आप लोगों को यह बहुत अच्छे से पता था कि जो मेल reproductive system होता है उसमें स्पर्म और यूरिन यूरिन एक ही ओपनिंग से आते हैं। तो यहाँ पर बेटा जी हम लोग क्या बना लेते हैं, यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है। यहाँ पे हम बना लेते हैं यूरिनरी ब्लैडर, बना लो ब्लैडर। और यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन कौन पहुंचाएगा बोलो? यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन पहुंचाएगी आपकी यूरेटर। तो एक यूरेटर यहां से आ रही है और एक यूरेटर यहां से आ रही है, आ रही कि नहीं आ रही है? अब आप देखो तो आपकी वासा डिफरेंशिया यहां से ऐसे लटक के घूमती हुई आ रही है, ये देखो यो ओ हो, ये घूमती आ रही है। अब ऐसी ही एक वासा डिफरेंशिया आप यहां से भी निकालोगे तो ये भी ऐसी घूमती आएगी, हू, ठीक है। अब ये वासा डिफरेंशिया के साथ के पास क्या है बच्चों? ये स्पर्म डक्ट है, ये स्पर्म डक्ट है कि नहीं है? तो अगर ये स्पर्म डक्ट है तो इसके पास क्या होंगे? इसके पास होंगे सुंदर सुंदर बराती, मिलियंस ऑफ बराती, जिन्हें हम क्या कहते हैं? स्पर्म। इसकी सुंदर सुंदर आंखें बना देती हूँ, ठीक है। तो स्पर्म चलते सुलते आ रहे हैं, हाँ, हाँ, घूमते फिरते आ रहे हैं। जब घूमते फिरते आ ही रहे थे तो बोले जब आ ही गए हैं बाराती तो बारातियों का स्वागत करेंगे हम लोग, याद पढ़ाया था आपको मैंने। तो यहाँ पर एक पत्ते जैसी ग्लैंड होगी, एक इधर होगी और एक इधर होगी, क्लियर है? ये देखो एक इधर होगी और एक इधर होगी, ग्लैंड होगी। इस ग्लैंड को बेटा जी हम लोगों ने क्या कहा था बोलो? इस ग्लैंड को हमने कहा था सेमिनल वेजाइकल। बोलो इसे हम क्या कहा था? सेमिनल वेजाइकल। इस सेमिनल वेजाइकल के अंदर क्या भरा है बच्चों? इस सेमिनल वेजाइकल के अंदर भरा हुआ है सेमिनल फ्लूइड। सेमिनल फ्लूइड में क्या होता है? खूब सारा फ्रक्टोज। तो इन भैया बाराती लोग थक गए होंगे, है ना, बाराती लोग थक गए होंगे, थोड़ा उनको फ्रक्टोज व्रक्टोज पिलाओ, एनर्जी दो। उसके बाद आपकी स्पर्म डक्ट जो है वो इससे ज्वाइन हो जाएगी। लो ज्वाइन कर दिया सेमिनल वेजाइकल से, ज्वाइन हो गई, बोलो <clears throat> ज्वाइन हो गई कि नहीं हो गई? अब उसके बाद एक कॉमन पाइप निकलेगी, जो ये, ये देखो ये कॉमन पाइप निकलेगी, ये देखो एक कॉमन पाइप निकाल रही हूं, ये कॉमन पाइप जो बेटा जी निकल रही है, लुक एट दिस, ये जो कॉमन पाइप निकल रही है इसे हम क्या कहते हैं बोलो? ये जो कॉमन पाइप निकल रही है इसे हम क्या कहते हैं? याद करो, याद करो बच्चों, इसे हम क्या कहते थे? इसे हम कहते थे शिप्रा मैम इजैक्यूलेटरी डक्ट कह रहे थे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये इजैक्यूलेटरी डक्ट। अब बताओ भैया इस इजैक्यूलेटरी डक्ट में क्या क्या होगा बोलो? इसमें अभी तक स्पर्म पहुंच चुका है प्लस सेमिनल वेजाइकल पहुंच चुका है। मेरे साथ लिखो सारे बच्चे, मेरे साथ लिखो, नहीं तो बनेगा नहीं, फिर मुझे मत बोलना शिप्रा मैम तो बना ही नहीं, ठीक है। अब सब लोग ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, सब लोग ध्यान से सुनेंगे। देखो इधर, ये यहां से यूरिथ्रा बाहर निकल रहा है, निकल रहा है यूरिथ्रा, बोलो ये है आपका, पहले मैं लेबलिंग कर देती हूँ, ये है आपका यूरेनरी ब्लैडर। ये क्या है बच्चों आपका यूरेनरी ब्लैडर। ये क्या है आपकी यूरेटर, ठीक है। और ये क्या है बच्चों, ये जो पाइप बनाई है मैंने, this is the urethra, T H R A, ये है आपकी यूरेथ्रा, क्लियर है। अब आपकी इजैकुलेटरी डक्ट इस यूरेथ्रा से ज्वाइन हो जाएगी। थोड़ा सा मुझे इसको इरेज करके इसे जोड़ना पड़ेगा। ये जो इजैकुलेटरी डक्ट आपने बनाई है इसको आप किससे ज्वाइन करिए भैया साहब, यूरेथ्रा से ज्वाइन कर दीजिए। जाए ज्वाइन हो गई यूरेथ्रा से। पर आपको पता होना चाहिए कि अब एक ये जो यूरेथ्रा होती है डोनट शेप की ग्लैंड से पास होती है, और इसे हम क्या कहते हैं बच्चों, इसे हम कहते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड, तो प्रोस्टेट ग्लैंड मैम ऐसे बना दे रही है, ठीक है, this is the prostate gland, जैसे डोनट होता है ना ऐसे, तो प्रोस्टेट ग्लैंड मतलब <coughs> वॉलनट शेप की ग्लैंड होती है, और ये ऐसे तो यूरेटर के पास से होता है। तो यूरेटर से क्या जुड़ा है, इजैकुलेटरी डक्ट, और यूरे, यूरेटर के चारों तरफ क्या है आपकी प्रोस्टेट ग्लैंड। तो let me label this gland called as prostate gland.
ठीक है, प्रोस्टेट ग्लैंड। क्या काम होता है प्रोस्टेट ग्लैंड का? प्रोस्टेट ग्लैंड का काम है भैया जी, ये आपके सीमेन को, सीमेन क्या है बच्चों? What do you mean by semen? Sperm plus seminal vesicle का fluid is called as semen. तो सीमेन को, सीमेन क्या होता है? स्पर्म को सिंगल नहीं कहते, स्पर्म प्लस लिक्विड को हम कहते हैं सीमेन। सीमेन में ये और मिल जाते हैं ताकि सीमेन की क्या हो, स्मेल आए, और सीमेन का जो कलर होता है ना व्हाइटिश, वो भी इसी की वजह से होता है। यहां तक की बात क्लियर हो गई? बोलो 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 बोलो। अब सब ध्यान से सुनते जाओ। जब बाराती लोग जा रहे होंगे तो रात में बारात निकल रही होगी, ठीक है। तो यहां पर हम लोगों के पास दो और ग्लैंड होती हैं जो बल्ब जैसी होंगी, और इन्हें बेटा जी हम क्या कहते हैं? Cowper's gland. क्या कहते हैं? Cowper's gland. क्लियर है? बोलो। काउपर ग्लैंड के का फंक्शन क्या बताया था मैम ने? ल्यूब्रिकेशन। क्या बताया था बोलो? ल्यूब्रिकेशन। बस खत्म तो हो गया है बच्चों। कितना प्यारा डायग्राम, इससे कितना अच्छा, कितना क्लियर डायग्राम बना है। कैसा लग रहा है बताओ, कैसा लग रहा है? यूरेथ्रा में काउपर ग्लैंड मिला। अब सुनो प्रोसेस क्या है, फिर से बता दूं। टेस्टीज ने बनाया स्पर्म। स्पर्म बनाने के लिए हार्मोन चाहिए टेस्टोस्टेरोन। कौन सी सेल निकालती है? लेडिग सेल निकालती है, जो टेस्टीज में बाहर की ओर होती है। टेस्टीज के अंदर कंपार्टमेंट है, इन कंपार्टमेंट को हम कहते हैं लोब्यूल। इन कंपार्टमेंट के अंदर छोटू छोटू सी ट्यूब्स हैं जिन्हें कहते हैं ट्यूब्यूल। ट्यूब्यूल के अंदर होती हैं सेल्स जो स्पर्म बनवाती हैं, साथ में प्रोटेक्शन देने वाली सेल्स हैं, वो आप देख सकते हो, सर्टोली सेल कहते हैं उन्हें। फिर उसके बाद वासा डिफरेंशिया निकली, यूरेटर से घूमी और वो ली क्या हुई है बच्चों, इनके पास भैया बाराती घूम रहे हैं, इन बारातियों का नाम क्या है? स्पर्म। ठीक है, अगर स्पर्म निकालना है तो स्पर्म निकालने के प्रोसीजर को क्या कहते हैं? इजैकुलेशन। इजैकुलेटरी डक्ट से स्पर्म निकालना इजैकुलेशन। पर हर समय स्पर्म तो निकालोगे नहीं, तो स्पर्म को हम एक जगह पे स्टोर कर देते हैं जिसका नाम है एपिडिडाइमस। एपिडिडाइमस से पाइप निकली वासा डिफरेंशिया जो यूरेटर से घूमते हुए आ ही रही थी, तो साथ में बारातियों का स्वागत हमने किया फ्रक्टोज से। फ्रक्टोज किसके पास होता है? सेमाइनल वेसाइकल के पास। Sperm duct plus seminal vesicle की डक्ट आपस में जुड़ जाती हैं और इजैकुलेटरी डक्ट बनाती हैं। इजैकुलेटरी डक्ट जाके यूरेटर में जुड़ जाती है। यूरेटर कहाँ से आ रहा है? यूरिनरी ब्लैडर से। यूरेटर निकली रहा है, साथ में प्रोस्टेट ग्लैंड भी उसके चारों तरफ ऐसे एक ही होती, चारों तरफ से बैंड टाइप की, डोनट टाइप की, और वो भी अपना सिक्रीशन इस इजैकुलेटरी डक्ट में मिला देते हैं। ठीक है, अब आपकी जो इजैकुलेटरी डक्ट का जितना भी सिक्रीशन है, जिसे हम क्या कहते हैं, इसके अंदर बेटा जितना कुछ सामान भरा हुआ है ये, इसे हम कहते हैं सीमेन। अब ये सीमेन जो है, सीमेन मतलब स्पर्म प्लस जितने भी लिक्विड है, सेमाइनल वेसाइकल का लिक्विड, काउपर का लिक्विड, प्रोस्टेट का लिक्विड, इन्हें हम कहते हैं सीमेन। अब ये सीमेन इस यूरेटर से पास होगा, तो by the process of ejaculation, जब इजैकुलेशन होगा तो यहां पर क्या होता है, यहां पर आपका होता है मेल पेनिस। ठीक है, यूरेटर किसके अंदर, आपका यूरेथ्रा किसके अंदर होता है बोलो?
आपका यूरेथ्रा जो होता है एक मस्कुलर टिश्यू के अंदर होता है और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पेनिस। तो जब आपका इजैकुलेशन होगा तो ये यूरेथ्रा अपना जो है इजैकुलेशन मतलब बाहर निकालना, इजैकुलेटरी डक्ट से सीमेन को बाहर निकालना इजैकुलेशन, यूरेथ्रा पूरा सीमेन बाहर निकाल देगा। अब यूरिन भी यहीं से पास होता है क्योंकि यूरिनरी ब्लैडर भी यूरेथ्रा से कनेक्टेड है। इजैकुलेटरी फ्लूइड जिसे हम सीमेन कहते हैं वो भी यूरेथ्रा से ही, यूरेथ्रा में ही आ रहा है। तो दोनों एक साथ नहीं होते, दोनों अलग अलग प्रोसीजर होते हैं। मेल reproductive system ये हुआ मेरा पूरा रिवीजन हमने अच्छे से कर लिया है। This diagram is extremely important और ये डायग्राम आपको सब एक्सप्लेन करता है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। एक डायग्राम में पूरी कहानी खत्म हो गई, ठीक है। चलो भैया डन। अब हम लोग आते हैं female reproductive system से। पहले मेल reproductive system में मैं तो और थोड़ा सा और बताना चाहूंगी। देखो हमको ये पता है कि हमारा जो स्पर्म होता है, अगर किसी ने पहला लेक्चर लगाया होगा तो उसको पता होगा स्पर्म बनाने के सेल डिवीजन को हम क्या कहते हैं। देखो आपकी पूरी बॉडी में जो सेल डिवीजन होता है वो होता है माइटोसिस, पर स्पर्म एंड ओवा को बनाने के लिए जो सेल डिवीजन होता है उसे हम कहते हैं मियोसिस। ये मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, जिसको पता होगा तो पता होगा, नहीं पता होगा तो नहीं पता होगा। नॉर्मली आपकी जो स्पर्म मदर सेल होती है वो होती है टू एन। फिर से समझ लो ताकि मैं, मैं फीमेल को अच्छी तरीके से आपको समझा सकूं। जो स्पर्म मदर सेल होती है, मदर सेल मतलब जो सारे स्पर्म को जन्म देगी, बहुत सारी मदर सेल होती है, ये टू एन होती है। टू एन है मतलब भूषण ऐसे चला दो, टू एन है मतलब इसके पास कितने क्रोमोसोम है, फोर्टी सिक्स। अब मियोसिस के दो स्टेजेस होते हैं, मैं ये क्यों बता रही हूँ अभी थोड़ी देर में सब क्लियर हो जाएगा। मियोसिस के बेटा दो स्टेजेस होते हैं। सबसे पहले क्या होता है बच्चों, मेरे लाल, मेरे आंखों के तारों, ये समझ में आई कि नहीं आई, मजेदार तरीके से समझ में आया कि नहीं आया, वाह, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले क्या होता है राजा बेटा, सबसे पहले होती है मियोसिस वन। मियोसिस वन से हम दो सेल बनाते हैं जिसमें दोनों सेल आधी आधी हो जाती हैं, आधी हो गई। उसके बाद इसके बाद इसमें होता है बच्चों कौन सा division, meiosis two. Meiosis two, meiosis two से भी हम एक से दो ही सेल बनाएंगे, पर ये दोनों सेल का नंबर कुछ और आधा नहीं होगा, उतना का उतना ही रहेगा, क्लियर है। और ये चारों सेल जो है जो आपने बनाई है दो सेल से, ये किस में डेवलप हो जाती हैं, स्पर्म में डेवलप हो जाती हैं, ठीक है। ये किस में डेवलप हो जाती हैं, सुंदर सुंदर बारातियों में डेवलप हो जाती है, क्लियर है। इस प्रोसीजर का नाम होता है बच्चों, ध्यान से सुनना तो सब समझ में आएगा female reproductive system, क्योंकि female reproductive system ना कुंचुम कुंचुम सा थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ठीक है। इस प्रोसीजर को बेटा जी हम कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। इस प्रोसीजर का नाम है स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। स्पर्म बनाने के प्रोसीजर को स्पर्मेटोजेनेसिस कहा जाता है, स्पर्म बना लिया। और ये सारी प्रोसीजर जो होती है बच्चों, ये कब होती है, एट द प्यूबर्टी। समझ में आई बात? ये सब होता है तब जब प्यूबर्टी आ जाती है। प्यूबर्टी मतलब जवानी जाने मन हसीन दिलरुबा, मतलब वयस्क अवस्था आ जाती है, एडल्टहुड आ जाता है। पर फीमेल के साथ ऐसा नहीं होता।
मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रही हूँ, फीमेल के साथ ऐसा नहीं होता, ठीक है। जैसे स्पर्म मदर सेल होती है, वैसे ही ओवा के पास क्या होती है, ये sperm mother cell before birth ही बन जाती। देखो ये पूरी प्रोसीजर जो मेल में हो रही है ये हो रही है after the birth. Sperm mother cell after the birth divide होती है, आफ्टर द बर्थ डिवीजन होता है। ये बात आप हमेशा याद रखना। इसीलिए जो लड़के होते हैं, जो आदमी होते हैं, वो पचहत्तर साल तक भी बच्चे पैदा कर सकते हैं, ठीक है। आफ्टर द बर्थ ही पूरा कहानी हो रहा है। पर फीमेल बेचारी बदनसीब है और इनके में ऐसा नहीं होता। इनके में जो ओवा मदर सेल होती है, ठीक है, ये पूरी कहानी चल रही है बिफोर बर्थ, ध्यान से सुनना, ठीक है, बिफोर बर्थ आपको सब समझ में आएगा, बस कॉन्सेंट्रेट करो। एक बार आप बेसिक सीख जाओगे आपको पूरा वो चैप्टर एकदम ऐसे क्लियर हो जाएगा जैसे वाह वाह मैम। बिफोर बर्थ आपके पास ओवा मदर सेल होती है, सबके पास होती है, सबके पास sperm mother cell ova mother cell होते हैं, पर टेस्टिस के sperm mother cell after the puberty divide हो गए, इनमें बैठी रहती है ओवरी। अब मेरे पास कुछ काम तो है नहीं, चलो मैं डिवाइड कर लेती हूँ। और बेटा, और बेटा बिफोर बर्थ ही ये मियोसिस वन करना शुरू कर देती है। और बिफोर बर्थ ही ये क्या करना शुरू कर सकती है, ये मियोसिस वन शुरू हो गई। अब भगवान ने बोला अरे लड़की तू पागल हो गई है क्या, मियोसिस वन करना शुरू कर दी, तू पागल हो गई है क्या, क्या करके आ रही है। और उसको मियोसिस वन की सर्टेन ए सर्टेन स्टेप में, किसी एक स्टेप में रोक लिया जाता है, सर्टेन स्टेप में अरेस्ट कर लिया जाता है। तू पागल हो गई है क्या, मत करे ऐसा, पागल मत बने, ऐसा नहीं करना अपने को। और इस तरीके से वो अपना जो डिवीजन है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, वो अपने आप को अरेस्ट कर लेती है। क्लियर है? तो उसका सेल डिवीजन जन्म से पहले ही स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए फीमेल की ओवरी में कोई और नया एडिशन आप आफ्टर द बर्थ कर नहीं सकते, क्योंकि जो काम हम जन्म के बाद करते थे फीमेल ओवरी ने तो पहले ही शुरू कर दिया है। अब आप जन्म के बाद कोई और चीज ऐड कर सकते हो? नहीं, नहीं, नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारी सारी मदर सेल ने डिवीजन स्टार्ट कर दिया है और अब हम कोई नया ओवा जो है ऐड नहीं कर सकते हैं जन्म के बाद। ओवा की डेथ जरूर हो सकती है पर एडिशन नहीं हो सकता। और एक समय ऐसा आता है कि फीमेल ओवरी के पास सारे ओवा खत्म हो जाते हैं, इसको मेनोपॉज कहते हैं। फीमेल ओवरी के पास 980, सोचो मिलियंस ऑफ ओवा होते हैं और लास्ट में 900-700 ओवा बचते हैं मर मर के, मर मर के। इनके में कोई टेंशन ही नहीं, हर बार ही नया बनाना है क्योंकि इनका सेल डिवीजन पूरा ही जन्म के बाद होता है। तो लड़कों में कोई टेंशन नहीं है। लड़कियों में सेल डिवीजन स्टार्ट हो जाने की वजह से क्या हो जाता है, सर्टेन स्टेप में ये अरेस्ट हो जाता है। उसके बाद ये रिज्यूम कब होता है बच्चों? उसके बाद ये रिज्यूम होता है at puberty, at puberty, puberty के समय रिज्यूम होता है। इसीलिए आप कोई भी नया ओवा बर्थ के बाद ऐड नहीं कर सकते क्योंकि सेल डिवीजन जन्म के पहले ही शुरू हो चुका है।
समझ में आ गई बात बच्चों, ये हमेशा याद रखना। इसीलिए फीमेल जो होते हैं उनको बोल दिया जाता है कि भैया जल्दी बच्चे पैदा कर लो क्योंकि ओवा खत्म हो जाएगा। क्या ये बात सबको क्लियर है? इन लड़कों में सेल डिवीजन हमेशा प्यूबर्टी के बाद होता है, लड़कियों में जन्म से पहले ही हो गया है। इसीलिए कभी भी फीमेल ओवरी में जन्म के बाद कोई नया ओवा ऐड नहीं होता, बल्कि जो है उनकी भी डेथ होती रहती है। इस चक्कर में फीमेल के पास ओवा कितने बचे? 980, उसमें भी 980 में भी मरते रहते मरते रहते मरते रहते। जितना जल्दी बच्चा पैदा हो जाएगा उतना हेल्दी ओवा स्पर्म से फर्टिलाइज करेगा। भगवान के लिए ये बात हमेशा याद रखना, ठीक है। अब ये पूरी कहानी मैं क्यों बता रही हूं अभी आपको समझाती हूं। चलो भैया, ठीक है। female reproductive system जो होता है ये कॉम्प्लेक्स है मेल से। ऑब्वियसली मेल में स्पर्म बनाना चौदह साल पंद्रह साल के बाद शुरू हुआ, हमारे में ओवा बनाने की प्रक्रिया जन्म से पहले ही शुरू हो गई। ओ तेरी तो फोकट बैठी होगी तो करने लगी होगी। तो ये प्रोसीजर जो फीमेल होती है वो ऑब्वियसली थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है। ध्यान से सुनो, हमें क्यों है ऐसा, क्यों है कि फीमेल जो होती है वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स होती है? कभी आपने सोचा भैया फीमेल का नेचर, वैसे भी ना फीमेल को लोग कहते हैं ना औरतों को समझ पाना बड़ा ही मुश्किल है। तो जिस प्रकार से आप औरतों का मन नहीं समझ सकते वैसे उस औरतों का शरीर भी बड़ा अलग होता है। क्यों बेटा? स्पर्म को भी वो अपने बॉडी के अंदर लेती है, फिर फर्टिलाइजेशन भी उनके अंदर होना है, फिर प्रेगनेंसी भी उनके अंदर होनी है, फिर डिलीवरी भी उन्हीं से होनी है, फिर बच्चों को फीडिंग भी उन्हें कराना है। तो इस तरीके से जो है तो जो फीमेल बॉडी है वो डिजाइनिंग इस तरीके से होती है कि बहुत काम करती है, बहुत ज्यादा काम करती है। इसीलिए that is why female body is very very complex body. दूसरी बात यह है कि जीवन भर वो हार्मोनल चेंजेस से गुजरती रहती है बच्चों, गुजरती रहती है। हर महीने वो हार्मोनल चेंज से गुजरती है। हार्मोनल के ऊपर, हार्मोन के ऊपर नीचे होने की वजह से ही जो फर्टिलाइज नहीं होते ओवा वो ब्लीडिंग के फॉर्म में शरीर से बाहर जाते हैं, जिन्हें हम मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। समझ में आई बात? हर फीमेल को प्यूबर्टी के बाद अगर ओवा फर्टिलाइज नहीं हुआ तो उसे शरीर से बाहर निकालना पड़ता है, और अगर नहीं निकला मतलब फर्टिलाइजेशन हो चुका है, फीमेल प्रेग्नेंट है। प्रेग्नेंट हो गए तो भी नौ महीने बच्चे को पालेगी, प्रेग्नेंट नहीं हुए तो मेंस्ट्रुएशन का दर्द सहेगी। तो इतनी कॉम्प्लेक्स बॉडी को आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है बच्चों। चलो आ जाओ। ओके, अब हमको जैसे कि आपने पढ़ा कि जो है तो फीमेल का reproductive system कहाँ होता है? फीमेल का reproductive system होता है, ध्यान समझते जाइएगा। ला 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 ला, ठीक है। चलो देखते हैं फीमेल का reproductive system कहाँ प्रेजेंट होता है। फीमेल का reproductive system बेटा जी लल्ला जी प्रेजेंट होता है पेल्विक एरिया में। पेल्विक एरिया क्या होता है? कमर का हिस्सा, ठीक है। कमर मतलब पीछे नहीं होता, कमर के हिस्से में, ठीक है। ओके, नीचे बॉडी में कमर के हिस्से में प्रेजेंट होता है, ठीक है। चलो भैया अब अपन शुरू कर लेते हैं और एक female reproductive system का डायग्राम बना लेते हैं। आ जाइए। तो हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं यूट्रस से।
ठीक है यार, मुझे female reproductive system बनाने में बड़ा ही खींच आती है, मुझे बड़ा गंदा लगता है, मतलब उसमें मेरे सींग अच्छे से नहीं बनते। अरे मेरे सींग नहीं, फीमेल के सींग है ना। आओ, ये बना लिया मैंने यूट्रस, ठीक है, यूट्रस बना लिया। अब ये नहीं लग रहा बकरी की मुंडी है, है ना, लग रही है बकरी की मुंडी है, तो बकरी की मुंडी की थोड़ी सी एक सींग बना लें यार, ठीक है। तो सींग तो पहले ऐसे करके पतली बना लो, पहले सींग तो बेटा जी पहले ऐसे थोड़ी सी पतली बना लो, फिर सींग को थोड़ा मोटा बना लो, थोड़ा सा मोटा बना लो। ये बना लिया मैम हमने मोटा, आपका आदेश से राखो पर। तो पहले सींग पतली बनाओ, फिर सींग को मोटा बनाओ, ठीक है। और उसके बाद बेटा राजा मेरे, उसके बाद सींग को थोड़ा सा ऐसे झुकाओ, ला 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 ला, ठीक है। और इस तरीके से आप अपनी इस वाली सींग को ऐसे झुका दो, ठीक है। अजीब सी बकरी बनी है, क्यों, ठीक है, थोड़ी अजीब लग रही है बट इट्स ओके, ठीक है। अब ध्यान से सुनना। उसके बाद यहाँ पर एक राउंड राउंड स्ट्रक्चर बनाओ, राउंड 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 स्ट्रक्चर बनाओ, ठीक है। फिर उसके बाद उसे इससे जोड़ दो, ठीक है, ओके फाइन, ठीक है। उसके बाद ध्यान से सुनो, इसमें कलर कॉम्बिनेशन बहुत कम है मेरे पास, बट I am trying कि आपको सब मिल जाए। ला, ठीक है, अब ध्यान से सुनो, सब लोग ध्यान से सुनते जाइए। चलिए आइए ध्यान से देखिए, डायग्राम एक एक करके सुनने सीखेंगे अपन लोग। सबसे पहले ये जो ओवल स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं ओवरी। क्या कहते हैं? ओवरी। ओवरी कितनी दिखाई दे रही है? दो दिखाई दे रही है। अब ये ओवरी क्या करती है, जैसे टेस्टिस था वैसे ही ओवरी भी थी। टेस्टिस प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, फीमेल में ओवरी सेक्स ऑर्गन, सब लिखवाऊंगी मैं, अभी सिर्फ डायग्राम एक्सप्लेन कर रही हूँ, सो you don't worry. वो ये मत बोले, ये क्या चल रहा है मैम, रुक जाइए थोड़ा, रुक जाओ बेटा, तुम रुक जाओ जरा, शांति से सुनो। फीमेल के पास कितनी ओवरी दिख रही है बेटा? एक ये दिख रही है राजा, एक ये दिख रही है, दिख रही है कि नहीं दिख रही? ध्यान सुना। अब ये ओवरी दो काम करती है। पहला काम ये करती है हार्मोन निकालने का, और दूसरा काम, मतलब पहला काम ये है ओवा बनाने का, ओवा मैच्योर करने का, क्योंकि बना तो ये जन्म से पहले ही ली थी, ठीक है। फिर सेल मियोसिस वन की पहली स्टेज में कुछ आध एक आध स्टेज चली होंगी, अरेस्ट करके बैठ गई, ठीक है। अब पहला काम ये हो गया, दूसरा काम ये हो गया, ठीक है, चलो मैम ये भी मान गए। अब ऐसे ओवरी जो है हवा में थोड़ी लटकती रहेगी यार, ओवरी को आपको जोड़ के रखना पड़ेगा। तो ओवरी को हम यूट्रस से या बॉडी में पीछे से जोड़ के रखते हैं लिगामेंट से। किससे जोड़ के रखते हैं? लिगामेंट। लिगामेंट क्या करते हैं? ओवरी को यूट्रस से जोड़ते हैं ताकि ओवरी जो है गिर ना जाए। अब ध्यान से सुनना, ये ओवरी अपना ओवा फेलोपियन ट्यूब, क्या है फेलोपियन ट्यूब अब वो समझ लीजिए बेटा। ये जो आपको ट्यूब दिख रही है, ये जो यहां से लेकर यहां तक की ट्यूब दिख रही है, ये होती है आपकी फेलोपियन ट्यूब।
कौन सी ट्यूब होती है बच्चों? This is the fallopian tube. अब ये भी फेलोपियन ट्यूब है, ये भी फेलोपियन ट्यूब है, दो हो गई फेलोपियन ट्यूब। अब ये ओवरी जो है ये अपना ओवा इसको निकाल कर देगी, देगी कि नहीं देगी? पर अगर आपको ये समझना है कि ये जो ओवरी है ये अपना ओवा ऑल्टरनेट मंथ में देती है, अगर जनवरी में इसने निकाला तो फरवरी में इसने निकाला, भाई दोनों की बारी बारी से बारी आती है, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, अब अगर आप इसको देख रहे होगे स्ट्रक्चर को तो ये इन्वर्टेड पियर शेप का दिखेगा आपको, पियर मतलब नाशपाती को उल्टा रखा है। This structure is called as uterus. पर यूट्रस की कुछ परतें होती हैं, ध्यान से समझो। आउटर वाली तो मैंने बना दी, ठीक है, अब मैं मिडिल वाली बनाती हूँ, यार कलर ही नहीं है, ठीक है। अब ये मिडिल वाली मैम बना रही देखो, ठीक, या मिडिल वाली को मैं रेड कलर से बनाऊंगी, ठीक है। अब मैम देखो मिडिल वाली बना रही बेटा, देखो ध्यान से, ये मैम ने बनाई मिडिल वाली, ठीक है, बना रही है मैम, देखो बन गया। और मैम फिर अब बना रही है अंदर वाली, अंदर वाली, ठीक, ये मैम ने अंदर वाली बना दी, ठीक है। चलो अब इसकी लेबलिंग कर लेते हैं अपन लोग। अब ये जो इन्वर्टेड पियर शेप का स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, लुक एट this, ये इन्वर्टेड पियर शेप का दिख रहा है, इसे हम क्या कहते हैं, ध्यान से सुनो, तो क्या नाम है इसका बताओ, गेस करो और इनाम पाओ, ठीक है। चलो इसका नाम होता है बच्चों, ये जो इन्वर्टेड पियर शेप का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसे हम कहते हैं यूटेरस। क्या कहते हैं राजा? इसे हम कहते हैं यूट्रस। यूट्रस को हम वोम भी कहते हैं, वोम, ठीक है, ये इसको हिंदी में कहते हैं गर्भाशय। वाह वाह वाह, कैसे लिखते हैं यार, देख लेना, ठीक है, गर्भाशय, ठीक है। तो लोग कहते हैं ना कि मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा है और मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। बेटा पेट में बच्चा नहीं होता, यूट्रस में बच्चा होता है। तो यूट्रस में कितनी लेयर दिख रही है राजा बेटा? तीन लेयर दिख रही है। नंबर वन हो गई है व्हाइट वाली, इसका नाम मैम बताएगी। फिर हो गई ये आपकी हो गई, इसको थोड़ा सा कलर कर देती हूँ मैं रेड वाली को, क्यों, तुम्हारा क्या विचार है? तुम्हारा विचार भी यही होना चाहिए जो मेरा विचार है। तो ये रेड वाली एक हो गई, T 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 T, ठीक है, ये रेड वाली, रेड वाली को मैं पूरा ऐसा बना देती हूँ, ठीक है, ठीक, ये हो गई रेड वाली। रेड वाली का नाम क्या रख दें भाई बताओ, दूसरी नंबर की लेयर, ठीक है, ये हो गई सेकंड, एंड ग्रीन वाली इज थर्ड, ठीक है। तो यूट्रस में तीन लेयर होती हैं, हालांकि इतना डिटेल में आपको जानना नहीं है, पर मेरे प्यारे बच्चों अगर जिसको बहुत खुजली हो रही है वो जान ले, ठीक है। सबसे आउटर लेयर होती है पेरीमेट्रियम, पेरीमेट्रियम, बीच वाली होती है मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, मायो का मतलब होता है मसल, मायो का मतलब होता है, मायो का मतलब होता है मसल, तो ये लेयर मसल से बनी होती है। कौन सी मसल, कौन सी मसल बताओ? वो मसल जो आपकी इच्छा के कंट्रोल में नहीं होती है। तुमने कभी सोचा, तुमने कभी ऐसे देखा है, ओहो चलो मैं आज अपना यूट्रस हिलाती हूँ? कोई अपना मन से अपना यूट्रस नहीं हिला सकता है, ठीक है। इसमें अपनी इच्छा के अनुसार वॉलेंट्री मसल नहीं होती, इसमें इनवॉलेंट्री मसल होती है, अपनी इच्छा के अनुसार काम नहीं करती। कोई भी व्यक्ति अपने मन से अपना यूट्रस नहीं हिला सकता, ठीक है। थर्ड जो होती है ये होती है एंडोमेट्रियम, एंड ये लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, ये होती है आपकी एंडोमेट्रियम और ये सबसे अंदर वाली लेयर है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखो ध्यान से, ये ओवरी जब ओवा निकालती है तो अगर यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गया तब तो ठीक है, पर फर्टिलाइजेशन हो गया तो यहाँ पे जाके बच्चा फंस जाएगा, कोई टेंशन नहीं। पर अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो ये जो ग्रीन वाली लेयर है ना, ये नीचे ब्लड के फॉर्म में बाहर निकलती है। बेटा इसमें ना हाई हाई बहुत सारी मेनी ब्लड वेसल्स होती हैं इसमें। क्या होती हैं बच्चों, इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं। तो जैसे ही अंदर वाली लेयर टूटेगी, सारी ये लेयर ब्लड वेसल्स के साथ बाहर आ जाएगी, बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होगी। क्लियर है? अब तुमको मैं थोड़ा सा फेलोपियन ट्यूब के बारे में बताना चाहती हूँ, ठीक है। तो यूट्रस इन्वर्टेड पियर शेप का स्ट्रक्चर होता है, इसकी तीन लेयर होती हैं। इसका काम क्या होता है, ये बच्चे को जो है इम्प्लांट करवाता है, नौ महीने तक बच्चे को अपने पास रखता है। इसकी जो बीच वाली लेयर होती है बच्चों, इसमें बहुत भयंकर मसल होती हैं। अब तुम खुद सोचो यार, हम लोग ऐसे खड़े हैं, मतलब reproductive system उल्टा खड़ा है ऐसा, अब बच्चा ऐसे फंसा तो नीचे गिर जाएगा ना। तो ये जो मसल इतनी स्ट्रांग होती हैं कि बच्चे को एकदम पकड़े हुए रखती हैं ताकि बच्चा गिरे नहीं, ठीक है। अब ये जो फेलोपियन ट्यूब है, इसमें आपको कुछ ये दिख रहा है, ये ऐसे उंगली जैसा, इसको हम कहते हैं फिम्ब्री। इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं फिम्ब्री। अब देखो ये फिम्ब्री क्या कहती है, मान लो ये ओवा बना हुआ है, तो ये जो फिम्ब्री होती है बड़ी चालाक होती है, बड़ी चालाक। ये इसका अगर मैं एग्जैक्ट स्ट्रक्चर बनाऊं ना तो ये ऐसे बनती है। देखो फिम्ब्री का अगर अपन एग्जैक्ट स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो it is just like that, look at this. ये फिम्ब्री ऐसे होती है, ऐसे। तो पूरे महीने तो ये शांत रहती है, कोई टेंशन नहीं, पर जैसे ही इसको ये पता चलता है कि ओवा मैच्योर हो गया है तो ये क्या करती है, आ जा बेटा मेरे पास आ जा, तू इधर उधर मत जा। तो ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन आपको फेलोपियन ट्यूब के ऊपर दिख रहे हैं, इसको फिम्ब्री कहते हैं। और ये खचक से जो है ओवा को कैच कर लेती है, नहीं तो ओवा क्या होगा, ओवा गिर जाएगा इधर उधर, कहीं गुम हो जाएगा। ओवा बहुत छोटा स्ट्रक्चर है। तो बेटा ओवरी जब ओवा मैच्योर करती है तो फिम्ब्री उसको सहलाने लगती है, बेटा तुम निकालोगी तो मुझे ही देना, इधर उधर मत चले जाना, नहीं तो तुम्हारा कोई काम नहीं बचेगा। तो इसे लाती बेटा मुन्ना इधर आ, इधर इधर, तो उसको कैच करने का काम करती है। फिर उसके बाद देखो ये जो फिम्ब्री है, देखो ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इनको फिम्ब्री कहा जाता है। फिर ये जो फनल शेप का स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इसको कहते हैं इनफंडिबुलम। इनफंडिबुलम, बुलम मतलब फनल शेप स्ट्रक्चर। याद नहीं होगा तो भी कोई टेंशन नहीं, जितना बोले उतना तो याद ही होना चाहिए। इनफंडिबुलम कैसा स्ट्रक्चर है बच्चों, फनल शेप का, फनल, ठीक है। और उसके बाद देखो ये वाला जो हिस्सा है इसको हम कहते हैं एम्पुला। एम्पुला तुमको पता है यहीं पर फर्टिलाइजेशन होता है, यहीं पर फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। और आपने सोशल साइंस में पढ़ा होगा, कितना बुरा लिखा है शिप्रा मैम, इतना बुरा लिखा है, इतना बुरा क्यों लिखा है, आज बर्थडे है आपका, जो अपने मन से जो काम करी जा रही है। ये जो रीजन है, यहीं पर क्या होता है, एम्पुला में ही फर्टिलाइजेशन होता है। और अगर आपने सोशल साइंस अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि इस्थमस क्या होता है, एक नैरो पोर्शन जो दो लोगों को कनेक्ट करता है। तो ये देखो, ये जो चीज आपको दिखाई दे रही है इसको हम कहते हैं इस्थमस। किसको किसको कनेक्ट कर रहा है बताओ? यूट्रस को कनेक्ट कर रहा है और एम्पुला को कनेक्ट कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? देखो तो फेलोपियन ट्यूब के हिस्से मेरे प्यारे बच्चों आपने सबने सीखे, क्या क्या सीखा? फिम्ब्री, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, फिर फनल शेप का स्ट्रक्चर इन्फंडिबुलम, फिर एम्पुला जहां फर्टिलाइजेशन होगा, इस्थमस, एक नैरो पोर्शन जो यूट्रस और एम्पुला को कनेक्ट कर रहा है। याद करो बेटा, डायग्राम बना, इतना तो तुमने अगर टेंथ बोर्ड में लिख दिया तो जो आपका एग्जामिनर बोलेगा भाई कहाँ से पढ़ के आए हो, तो तुम बोलना हमारी शिप्रा माता, ठीक है, बताना उनको, है ना, मेरी बेइज्जती मत करा के आना वहां पे। ओके, नाउ ये जो नैरो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, लुक एट दिस, ध्यान से सुनो, ये लुक एट दिस, ये अब यहां से शुरू होता है and this is called as vagina. ये है आपकी वेजाइना, ठीक है, वेजाइना, क्लियर है बच्चों? This is called as vagina, clear. पर ये नहीं पता चला मैम अभी ये क्या है। दिस इज कॉल्ड एज बेटा जी सर्विक्स। ये जो चीज आपको दिखाई दे रही है दिस इज द सर्विक्स। तो बच्चा जब पैदा होता है सर्विक्स बंद होता है जब बच्चा अंदर होता है, तो जब बच्चा पैदा होगा तो सर्विक्स भी फैलेगा और वेजाइना भी फैलेगी और बच्चा बाहर हो जाएगा। तो सर्विक्स एंड वेजाइना इन दोनों को हम एक साथ, जब बच्चा पैदा होने वाला रहता है, कौन से कलर से लिखूं और मेरे पास तो कलर ही नहीं, इन दोनों को एक साथ हम कहते हैं बर्थ कैनाल। क्या कहते हैं बच्चों? इन दोनों को हम एक साथ कहते हैं बर्थ कैनाल। बेटा जो मैंने तुम्हें पढ़ा दिया है ना, तुम्हारा जीवन अमर हो जाएगा, ये याद रखना तुम, ठीक है। ये हुआ आपके female reproductive system का डायग्राम, सिर्फ इतना सा है, एक बार रिवाइज कर लें। ये है बच्चों आपकी ओवरी। ओवरी कितनी आपके पास? एक ये हो गई, दो ये हो गई। ओवरी का काम दो होता है, पहला ये हार्मोन बनाती है, दूसरा पहला ओवा बनाती है, दूसरा हार्मोन बनाती है, ठीक है। फिर उसके बाद ओवरी अपना ओवा निकालती है। हर महीने में अगर जनवरी ने एक, जनवरी में एक ओवरी ने अपना ओवा निकाला है तो नेक्स्ट मंथ में फेब्रवरी में अपना ओवरी अपना ओवा निकालेगी। फिर अपनी ओवरी अपना ओवा निकाल करके किसको दे देगी बच्चों? वो दे देगी फेलोपियन ट्यूब को। समझ में आई बात? फेलोपियन ट्यूब में ओवा आ गया। अब फेलोपियन ट्यूब ही कैच क्यों करता है, इधर उधर भाग क्यों नहीं जाता हुआ? क्योंकि फेलोपियन ट्यूब में क्या होता है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, शकाल शक्कू इधर आ चल। तो ओवरी जैसे ही ओवा निकालती है फेलोपियन ट्यूब की फिम्ब्री उसे कैच कर लेती है, फिम्ब्री, फिंगर, फिम्ब्री, ठीक है। और फिम्ब्री जो है देखो ऐसा है फिम्ब्री, ये फनल शेप का स्ट्रक्चर जो है this is called as infundibulum और इन्हें हम कहते हैं फिम्ब्री। तो ये हो गया इन्फंडिबुलम, ये हो गई फिम्ब्री, कैच कर लिया। उसके बाद एक मोटू से पोर्शन में आते हैं, मोटू से, जिसे हम कहते हैं एम्पुला। क्या कहते हैं बच्चों जी? इसे हम कहते हैं एम्पुला। और एम्पुला में क्या होता है बच्चों? फर्टिलाइजेशन। तो अगर आपसे पूछे कि फेलोपियन ट्यूब में कहाँ फर्टिलाइजेशन, तो एम्पुला। और आपके एनसीईआरटी में इतना डिटेल नहीं, तो आप सीधे लिखो फेलोपियन ट्यूब में होता है फर्टिलाइजेशन। अब एम्पुला एक नैरो पोर्शन में खुल रहा है, मैं सब कुछ तुम्हें बता दे रही हूँ, कभी भी कहीं भी इंटरनेट में कभी भी किसी भी लेवल का डायग्राम खोलो, तुम्हें ना गारंटी सब समझ में आए तो शिप्रा मैम का नाम नहीं, ठीक है। तो एम्पुला इस्थमस हो गया, इस्थमस से आपका एक इन्वर्टेड पेयर शेप के स्ट्रक्चर में खुला जिसे हम यूट्रस के नाम से जानते हैं। यूट्रस गर्भाशय होता है जो बच्चे को 9 महीने तक पालता है, रखता है अपने पास। यूट्रस की 3 लेयर, बाहर वाली पेरीफेरी वाली पेरीमेट्रियम, अंदर वाली मायोमेट्रियम, क्योंकि वो किससे बनी होती है, मसल से। कौन सी मसल से? स्मूथ मसल से, जो आपकी इच्छा के अनुसार कंट्रोल नहीं होती। अंदर वाली एंडोमेट्रियम। तो अगर आपका ओवा फर्टिलाइज नहीं हुआ तो बाकी दोनों लेयर तो ऐसी होती हैं, अंदर वाली जो है ग्रीन वाली ये शेड आउट होकर बाहर हो जाती है in the form of blood, इसको हम मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। फिर एक नैरो पोर्शन आता है जिसे हम कहते हैं सर्विक्स। ये सर्विक्स क्लोज रहता है जब प्रेगनेंसी रहती है, सर्विक्स ओपन हो जाएगा जब डिलीवरी होनी हो। और ये है वेजाइना। वेजाइना से हम लोग क्या करते हैं, बच्चे की डिलीवरी करते हैं। जिस प्रकार से मेल में सूसू जाने के लिए और सीमन निकालने के लिए एक ही ओपनिंग थी, फीमेल में ऐसा नहीं होता। फीमेल में जो है, अ, स्पर्म को एंट्री देने के लिए या मेल पेनिस के कॉपुलेशन के लिए अलग ओपनिंग है जिसे हम वेजाइना कहते हैं। और फीमेल में जो है यूरिन निकालने के लिए यूरेथ्रल ओपनिंग अलग अलग होती है, मतलब दोनों की ओपनिंग अलग अलग है, बच्चे पैदा करने के लिए और, अ, सुसु निकालने के लिए। मेल में एक ही ओपनिंग होती है। क्लियर है, समझ में आ गई बात? चलो भैया जी, तो ये आप डायग्राम अच्छे से बना सकते हैं। और अब मैम इसके डिटेल आपको बताने वाली है। तो भैया इसके लिए भी मुझे एक पेज चाहिए। नाउ देखो सेम अपन ने मेल के साथ क्या बनाया, देखो कंपेयर करो, कंपेयर करो, आप लोगों ने मेल में क्या पढ़ा है और फीमेल में क्या पढ़ा, चलो कंपेयर करो, बिना कंपैरिजन के कोई चीज नहीं बनेगी। आप लोगों ने देखा कि जो मेल है वो 75 साल तक बच्चा क्यों पैदा कर सकता है, क्योंकि उनकी स्पर्म मदर सेल, स्पर्म हमेशा प्यूबर्टी के बाद बनाती हैं। यहाँ पर स्पर्म मदर सेल ने ओवा बनाने की कहानी बिफोर बर्थ ही शुरू कर दी थी, पर वो अरेस्ट हो गई बीच में। भगवान ने बोला ये क्या अनर्थ कर रही है, तो जन्म के बाद होना था, प्यूबर्टी के समय होना था, तू पहले से क्यों शुरू कर दी? तो उसने ना बोला हो गया, मैंने मियोसिस 1 की एक स्टेज कर ली है, हो गया, मैं रुक जाती हूँ। अब वो अपनी मियोसिस 1 कब कंप्लीट करेगी, जब प्यूबर्टी आएगी। क्लियर है, समझ में आई बात? Now listen to me very carefully. अब मेल्स में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, एक बार रिवीजन करो बेटा, पूरा रिवीजन करो तो तुम्हें सब समझ में आएगा कि हम विदाउट कंपैरिजन कभी भी किसी सब्जेक्ट की स्टडी नहीं होती है। और अब तो हम बायोलॉजी एक अलग ही लेवल की पढ़ रहे हैं यार। बायोलॉजी का बादशाह ऐसे नहीं बनाती हूँ लोगों को मैं, ऐसे ही नहीं लोग जो है तो इलेवन ट्वेल्थ या नीट में पढ़ते तुम बोलते हैं मैम आपने हमको टेंथ में पढ़ा रखा है, समझे? तो एक जगह अपन लिख लेते हैं फीमेल में, ठीक है, चलो ओहो, एक जगह अपन किसके बारे में लिख लेते हैं बच्चों, फीमेल के बारे में। क्लियर, बहुत गंदा लिखा है पर ठीक है। मेल में अपन लोगों ने क्या पढ़ा था, सबसे पहले नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन है, ओह, पता नहीं, पता नहीं इन स्पेलिंग्स को क्या हो जाता है मेरी। चलो ये क्या हो गया बच्चों, नेसेसरी। ए तुमको ऐसा तो नहीं लग रहा है, हे माँ माता जी, reproductive system तो पढ़ने से ऐसा लगा था हाँ हाँ कितना मजा आएगा, पर ये पढ़ के ऐसा लग रहा है हे भगवान ये क्या हो गया, ऐसा तो नहीं लग रहा है ना, आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो मेल में हमने क्या पढ़ा था, नेसेसरी पार्ट पढ़ा था और एसेसरी पार्ट पढ़ा था। एसेसरी जो हेल्प करते हैं, नेसेसरी जो सपो, ऐसे नेसेसरी जो चाहिए ही चाहिए, एसेसरी जो हेल्प करते हैं। सेम ऐसी फीमेल में भी होगा, एक नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होंगे, नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है। हैंड रिटन नोट्स आपको ऐप पे मिलते हैं, तो ADDA247 का ऐप आपको डाउनलोड करना बहुत जरूरी है, ठीक है। और एक होता है एसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, ठीक है। अभी मैं इसकी पूरी डिटेल भी दे दूंगी कहां पर आपको क्या मिलेगा। तो मेल में नेसेसरी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या था राजा, बताओ मुझे। मेल में था टेस्टीज, मेल में था टेस्टीज। वैसे ही फीमेल में क्या होना चाहिए, फीमेल में होना चाहिए ओवरी। क्लियर है, समझ में आई बात? एसेसरी की बात करें तो मेल में एसेसरी में थे कुछ डक्ट्स, कुछ डक्ट्स थे और कुछ ग्लैंड्स थी, थे कि नहीं थी बोलो, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ डक्ट्स होंगी और कुछ ग्लैंड्स होंगी, यहाँ पर भी एसेसरी में कुछ डक्ट्स होंगी, कुछ पाइप्स होंगी और कुछ ग्लैंड्स होंगी, बिल्कुल होंगी यहाँ पर भी। चलो यहाँ पर डक्ट्स के नाम पर क्या है बोलो, यहाँ पर डक्ट्स के नाम पर मैं सीधा लिखती हूँ वास इफ्रेंशिया। पढ़ा जो जो मैंने पढ़ाया है मैं वो तो लिखूंगी भैया, मैं रिवीजन क्यों नहीं करवाऊं, मैंने पढ़ाया है, हक से पढ़ाया है, तुम्हें रिवीजन हो करवन करना ही पड़ेगा। वास इफ्रेंस, फिर एपिडिडाइमस, एपिडिडाइमस, फिर उसके बाद वास डिफरेंस, वासा डिफरेंशिया भी कह सकते हो, वास डिफरेंस, ठीक है। ग्लैंड्स में हम लोगों ने क्या पढ़ा भैया, seminal vesicle, seminal vesicle, seminal gland भी कह सकते हो उसको, प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड, ठीक है। और आपने पढ़ी काउपर ग्लैंड, यही पढ़ा काउपर ग्लैंड। अब इधर आ जाओ भैया, इधर आप डक्ट्स में पढ़ेंगे फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब, ठीक है। और मैं इसमें सारे लिख देती हूँ, यूटरस और सर्विक्स और वेजिना, ठीक है, वेजाइना, ठीक है। ग्लैंड्स में आप क्या क्या पढ़ेंगे भाई, ओवरी भी एक ग्लैंड है, पर इसमें आप एक और जो है तो ग्लैंड लिख लीजिए यहाँ पे, that is the Bartholin gland, ठीक है, बार्थोलिन ग्लैंड। क्या होती है बार्थोलिन ग्लैंड? ये काउपर ग्लैंड जैसी ही होती है, ठीक है। ये हो गई आपकी कहानी। तो ये आपको बार्थोलिन जस्ट लाइक, मैं लिख नहीं रही हूँ, जस्ट लाइक काउपर ग्लैंड, बहन होती है एक जैसा है, जैसे ये लुब्रिकेशन देती है वो भी लुब्रिकेशन। ऐसा नहीं है कि कॉपुलेशन के दौरान सिर्फ मेल काम करता, फीमेल भी इक्वल पार्टिसिपेंट शो करती है, वो भी इजैकुलेशन के लिए, मतलब वो भी जो है स्मूथ बनाने के लिए पैसेज को बार्थोलिन ग्लैंड से निकालती है, ताकि वेजाइना स्मूथ हो जाए, ताकि मेल पेनिस का इंसर्शन अच्छे से हो सके। ठीक है भैया, चलो आ जाओ पढ़ना शुरू करते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया, इनके बिना काम नहीं चलेगा।
इनके बिना काम नहीं चलेगा। ओवरी क्या निकालती है? ओवा। और क्या निकालती है? हार्मोन। कौन सा हार्मोन? वो हम पढ़ेंगे। ओवरी हार्मोन निकालती है दो, यहाँ लिख भी देती हूँ मैं। ओवरी हार्मोन, मेरे नोट्स आपको मिल जाएंगे, so you don't worry about it. जो बच्चे बोलते हैं नोट्स कैसे बनाए, बेटा मेरे साथ ही क्लास में आप लिखिए, जो मैं बनाती हूँ उस सेम स्टेप को फॉलो करिए और मेरे साथ ही आप लिखिए, मेरे साथ ही आप नोट्स बनाइए। अब तो मैं स्लाइड से भी बहुत कम पढ़ाती हूँ मेरे बच्चों, आपको क्लास में प्रॉपर हैंड रिटन नोट्स देती हूँ, मेरे साथ ही आप कॉपीज बनाइए, ठीक है। तो हार्मोन कौन कौन से हो गए बच्चों? ईस्ट्रोजन, ठीक है। और कौन सा हार्मोन निकालती है ओवरी? और दूसरा हार्मोन निकालती है प्रोजेस्टेरॉन, ठीक है। ये क्या है ये आपको थोड़ी देर में पता चलेगा, क्लियर है। चलिए आइए, तो ओ female reproductive system के पार्ट क्या है? ओवरीज, फैलोपियन ट्यूब, या इसी को ओविडक्ट भी कहते हैं, यूट्रस और वेजाइना, जो कि मैंने और भी आपको बताया। Now listen to me very carefully, if you look to the look at the diagram, this is the ovary, ये हो गया लिगामेंट, ये हो गया यूट्रस, ये हो गया सर्विक्स और ये हो गया वेजाइना और ये हो गई फैलोपियन ट्यूब। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, बहुत सारे स्लाइड जोड़ दिए। चलो इसको लेबल करते हैं। हालांकि मैम ने आपको बनवा दिया है, पर मैम चाहती कि एक बार इसको भी लेबल कर ही लो आप, बिल्कुल वही कर दो, नंबर वंबर हटाओ। सबसे पहले ई का है राजा, ई है ओवरी, ये भी लेबल कर ही लो। पहले मैंने सोचा था कि डायग्राम नहीं बनाऊंगी, समय बचाऊंगी, पर मैंने सोचा कि नहीं बेटा, टेंथ वालों के साथ तो किसी भी प्रकार का कोई कॉम्प्रोमाइज होना नहीं चाहिए, ठीक है। ये हो गया बच्चों यूट्रस, ये पूरा यूट्रस है, देखो लुक एट दिस, ये पूरा यूट्रस है, ठीक है। ये हो गया यूटेरस, ठीक है। ये क्या हो गया? फिफ्थ वाला बताओ क्या हो गया? फिफ्थ वाला क्या हो गया? फिफ्थ वाला हो गया है आपका, हाँ फिफ्थ वाला हो गया है फिम्ब्री, फिम्ब्री है, ठीक है, दिखाई नहीं दे रहा है, आई थिंक व्हाइट ले लेती हूँ, ठीक है, रेडी, ठीक है। फिम्ब्री, फिम्ब्री के बाद ये कौन सा रीजन हो गया आपका? This is the ampulla, ampulla जहाँ फर्टिलाइजेशन होता है। फिर उसके बाद, या इसी को हम फेलोपियन ट्यूब भी लिख सकते हैं जैसी तुम्हारी इच्छा है। फिर उसके बाद ये क्या हो गया बच्चों? ये हो गई आपकी, this is the, this is the cervix, this is the myo या, um, एंडोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम सबसे अंदर वाली होती है, ठीक है, and this one is the vagina. तो इस तरीके से आपने लेबल भी कर लिया। क्लियर है? बोलो, सब आता है बेटा, मैंने तो तुम्हें ट्रिक्स भी बता दी आपको बनाना कैसे है, ठीक है। आओ बेटा जी, चलो। ओवरी कहाँ होती है? फीमेल ओवरी किस शेप की होती है? आलमंड शेप की होती है, एब्डोमिनल कैविटी में होती है, पेट के हल्का नीचे होती है, एब्डोमिनल कैविटी या पेल्विक कैविटी कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। Near the kidney, near the kidney, ठीक है। ओवरी कनेक्टेड होती है लिगामेंट से, यूट्रस से, ताकि ओवरी नीचे गिर ना जाए। देखो look at this ovarian ligament, दिख रहा है आपको? दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? ठीक है, अब आ जाओ नेक्स्ट देखते हैं। देख रहे हो ना, देख रहा है विनोद कि ये, ये लिगामेंट है जो यूट ओवरी को यूट्रस से जोड़ रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? हैं कि दिख रहा है? हैं भी हो रहा है, हैं?
ओवरीज जो होती है ये दो फंक्शन परफॉर्म करती है। पहला, ये फीमेल गैमीट बनाती है जिसे हम ओवा कहते हैं, और ये दो हार्मोन बनाती है जैसे कि ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। बेटा कुछ नया नहीं लिखा है, जो ऑलरेडी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, बस उसको स्लाइड में लिखा हुआ। बाकी इसमें कोई ऐसा नहीं लग रहा संडा बवारा कुछ लिखा हुआ, नो, सब वही लिखा हुआ है बेटा। ऐसा नहीं लग रहा धूम तना धूम तना धूम तना धूम तना धूम तना धूम तना, ऐसा नहीं लग रहा है। डफली बजा के डफली वाले डांस करने का मन तो नहीं कर रहा है तुम्हें ये सब देख के, है? तुम्हें क्या लगता था कि बड़ा मजा आएगा reproduction पढ़ने में? आ रहा है, बताओ जरा। ओविडक्ट कितने सेंटीमीटर की होती है? 10 से 12 सेंटीमीटर की होती है और दो होती हैं। ये क्या करती हैं? ये एग को ले लेती हैं ओवरी से और यूट्रस तक पहुंचाती है। साथ में आपने एम्पुला वाला रीजन भी देखा, ये वाला रीजन क्या कहलाता है? एम्पुला वाला रीजन। यहाँ पे फर्टिलाइजेशन भी होता है, तो फेलोपियन ट्यूब फर्टिलाइजेशन के लिए परफेक्ट एरिया देती है, मतलब परफेक्ट जगह, परफेक्ट एनवायरनमेंट देती हैं। फिर उसके बाद आपने देखा कि जो आपकी सबसे, देखो ध्यान से, फनल शेप देखो, हर फेलोपियन ट्यूब की पहली ओपनिंग है इनफंडिबुलम, है ना, इनफंडिबुलम, फिर क्या है एम्पुला, फिर है इस्थमस। इनफंडिबुलम, एम्पुला और इस्थमस, ये मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है। और फिर आपका इस्थमस किसमें खुलता है? यूट्रस में। देखो कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, कॉन्वोल्यूटेड मतलब ऐसे, ये इस्थमस वाली ट्यूब किसमें ओपन हो जाती है? यूट्रस में ओपन हो जाती है। आगे बढ़ जाते हैं बेटा, नेक्स्ट देखो, यूट्रस को हम वोम्ब भी कहते हैं। वोम्ब मतलब गर्भ, गर्भ, ठीक है। यूट्रस लार्ज होता है, इन्वर्टेड पियर शेप का होता है, मस्कुलर स्ट्रक्चर है और बिहाइंड द ब्लैडर है, सूसू के भरने वाली थैली के पीछे है, ठीक है। यूट्रस के पास तीन लेयर हैं, बाहर वाली का नाम मैम ने बताया पेरीमेट्रियम, बीच वाली का लेयर का नाम बताया मायोमेट्रियम और अंदर वाली लेयर का नाम बताया एंडोमेट्रियम, ठीक है। अगर फर्टिलाइजेशन हो गया तो जो एम्ब्रियो है, जो बच्चा है, बच्चा तो पहले नहीं बना, पहले जाइगोट, जाइगोट से एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो यूट्रस की अंदर वाली, सबसे अंदर वाली लेयर में ऐसा धंस जाता है अंदर की ओर, ठीक है, और उसी में फंसा रहता है जब तक कि, उसी से जुड़ा हुआ रहता है जब तक कि बच्चा डिलीवर नहीं हो जाए। ऐसा क्यों मैम, कहीं और क्यों नहीं जुड़ा जा सकता? क्योंकि यूट्रस जो होता है वो बच्चे, माँ और बच्चे के बीच का एक सबसे अच्छा कनेक्शन है। इसके बीच में टिश्यू बनता है प्लेसेंटा। माँ जो भी न्यूट्रिशन देगी बच्चे को जाएगा थ्रू द यूट्रस, और बच्चा जो भी वेस्ट माँ को देगा वो यूट्रस से जाएगा माँ को। तो यूट्रस जो है बच्चे को रखने के साथ साथ एक मिडिल मैन की तरह भी बिहेव करेगी, ठीक है। कैसे करेगी वो बताएंगे। यूट्रस ओपन हो जाएगी वेजाइना में थ्रू द सर्विक्स, सर्विक्स से होते हुए वेजाइना में, ठीक है। और सर्विक्स और वेजाइना को हम एक साथ बर्थ कैनाल कहते हैं, ये मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया। अब आते हैं वेजाइना में। वेजाइना एक सात सेंटीमीटर की मस्कुलर ट्यूब है। देखो यहाँ पे ध्यान से सुनो, अगर आपको ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा तो ये देखो, ये है आपकी यूरेथ्रल ओपनिंग, ये है आपकी यूरेथ्रल ओपनिंग, ठीक है, और ये है वेजाइना की vaginal opening, vaginal opening, clear है। तो फीमेल वेजाइना में दो ओपनिंग्स होती हैं अलग अलग, ओके।
ये किससे बने होता है vagina? Vagina is made up of elastic tissue, ठीक है, और ये वेल अडेप्टेड होता है to receive the male penis, ठीक है। और इनको हम सर्विक्स के साथ क्या कहते हैं, बर्थ कैनाल कहते हैं। और ये जो होता है, ये जो है, ये क्या हो जाता है, एक्सपैंड हो जाता है जब आपका कॉपुलेशन होता है। Now listen to me very carefully. अब मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज देती हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और अच्छी चीज है। देखो वेजाइना के ऊपर एक ऐसे मतलब ऐसी, एक ऐसी बड़ी मस्कुलर लेयर होती है, स्ट्रांग होती है पर इतनी भी स्ट्रांग नहीं है, इसे हम कहते हैं हाइमन। हालांकि ये थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज है, इसकी जरूरत नहीं है, पर सुन लो, हाइमन, ठीक है। It is a sign of virginity लोग कहते हैं ऐसा, ठीक है। देखो तुम क्लास टेंथ में हो, तुम्हें मैं बहुत अच्छी बायोलॉजी पढ़ा रही हूँ, तो it is a sign of virginity. अगर कभी कॉपुलेशन हुआ है तो हाइमन ब्रेक हो जाता है, ये जो लेयर होती है, तो किसी भी नारी की पवित्रता का साइन होता है ये, ऐसा लोग मानते हैं। पर ऐसा, और ये क्या होता है जब ये ब्रेक डाउन होता है तो during the first time of copulation bleeding होती है। पर अब क्या होता है कि जो लड़कियां होती है बड़ी एथलेटिक्स वाली होती है, दौड़ती भागती रस्सी कूदती है, तो ये पहले ही ब्रेक हो जाता है, तो फर्स्ट टाइम ऑफ कॉपुलेशन में ब्लीडिंग नहीं होती। तो लोगों को लगता है कि लड़की जो है तो नहीं नहीं कुछ लफड़ा है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं होता। तो अब एनसीईआरटी अपने वर्ड्स को मॉडिफाई कर रही है क्लास इलेवन ट्वेल्थ में। So hymen is the layer which is not true indication of the virginity. Clear है? So this is all about the female reproductive system के पार्ट्स। आज हम पार्ट्स के बारे में ही डिस्कस करते हैं। आज हमने बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से डिटेल्ड मैनर में, देखो थोड़ी थोड़ी चीजें पढ़ोगे तो सब समझ में आएगा, ठीक है। बस मैं इस पर एक बार और रिवर्जन चाहती हूँ। देखो ये हमेशा याद रखो, ये हमेशा याद रखो, फीमेल्स में हमेशा जो मेल गैमीट है वो चौदह साल के बाद बनते हैं, पर फीमेल में गैमीट बनने की कहानी बर्थ से पहले ही शुरू हो चुकी है। ये जो मदर सेल है ये पहले ही सेल डिवीजन करके गैमीट बनाने शुरू ही कर दी थी, पर भगवान ने बोला पागल हो गई है क्या, गैमीट की जरूरत तो चौदह के साल के बाद होगी, तो तू अपना सेल डिवीजन यहीं रोक दे। अब तुम्हारा सेल डिवीजन जन्म से पहले ही रुक चुका है गैमीट बनाने के लिए, वो तब रेज्यूम होगा जब क्या होगा, आपकी प्यूबर्टी आएगी। प्यूबर्टी आएगी, कुछ हार्मोन निकलेंगे और फिर बोलेंगे चलो सेल डिवीजन जहां रोका वहां पे रिज्यूम करो। अब जो स्टेप तुम्हारे जन्म के पहले हो चुके हैं वो आप जन्म के बाद थोड़ी ओवरी से करवा सकते हो, इसीलिए कोई नया ओवा कभी भी ओवरी में ऐड ही नहीं होता, ठीक है। जबकि ये पूरी कहानी मेल्स में हमेशा जीवन भर पचहत्तर अस्सी साल तक चलती रहती है। सो, आज हमने पढ़ा द female reproductive system के सारे पार्ट्स, जो कि हमने बहुत ही प्यारे से, बहुत प्यार से डील किया, प्लस मेल को रिवाइज भी किया हमने, जो हमने बहुत ही प्यार से डील किया, और I hope कि आपको सब कुछ बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। कुछ थोड़ी सी जानकारी मैं आपको देना चाहती हूँ। अगर आप इस नोट्स चाहते हैं तो आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, किसका, ADDA247 का, ठीक है।
आपको ऐप जो है ये डाउनलोड करना ही पड़ेगा, तभी आपको सारे मेरे हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे। आप कभी भी नोट्स को ऐसा मत समझिए कि आपको वैसा ही चेपना है जैसे मैं पढ़ा रही हूँ। आप अपने नोट्स स्वयं बनाओ यार। किसी भी व्यक्ति के नोट्स स्वयं होते हैं और वो उसको हेल्प करते हैं। किसी टीचर के नोट्स किसी बच्चे को कैसे हेल्प करेंगे? भैया जो मैं तुम्हें पढ़ा रही हूँ वो तुमको हेल्प करेगा, पर जो मैंने नोट्स बनाए हैं वो मैंने अपने हिसाब से बनाए, तुम अपने नोट्स स्वयं बनाओ बेटा, ठीक है। और साथ में अगर आपको कोई डाउट है, ठीक है, तो आप ऐप पे वो कर सकते हैं। और अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो मेरा एक ऑफिशियल Telegram Channel है जिसपे आपको बकवास नहीं करनी है, शिप्रा तिवारी ऑफिशियल, इस पे आप अपना डाउट भेज सकते हैं। क्लियर है? सो ये थी आज की क्लास। और अगर आप कोई कोर्स Adda247 से आप या आपके भाई बहन खरीदना चाहते हैं तो ये है मेरा कोड Y547, आप लगाइए, जो भी उस समय लेटेस्ट डिस्काउंट हो रहा होगा वो आपको मिल जाएगा, चाहे किसी भी कोर्स का। So this is it. I hope you learn and enjoyed the session. Biology का बेताज बादशाह बनने के लिए, अच्छे से बायोलॉजी पढ़ने के लिए, बायोलॉजी का धुरंधर बनने के लिए मैं हूं आपके साथ। आप विश्वास रखिए मेरे ऊपर, पूरे यूट्यूब में ऐसे लेक्चर्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे। So this is it, this is all about the female reproductive system. In the next class we will deal with the many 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 more important topics like ovulation, menstruation cycle, post fertilization event, each and everything. बने रहना, पढ़ते रहना और अपना ध्यान रखना। Thank you so much बच्चों, टेक केयर एंड बाय बाय।